नमस्कार बच्चों, आज हम बात करते हैं वैदिक गणित क्विज के शिशु वर्ग के राउंड एट के बारे में, जिसका नाम है urdhwtirgbhyaam। इसे vertically and crosswise method भी बोला जाता है। देखिए, ऊर्ध्व मीन्स सीधे ऊपर नीचे और तिर्विज्ञान मीन्स क्रॉसवाइज, तो इसलिए इसका नाम vertically and crosswise method भी है। अब देखिए, इसमें आपके पास किस तरीके के प्रश्न होंगे। Two digit number digit less than five, आपके पास ऐसे नंबर्स होंगे टू डिजिट वाले, जैसे ट्वेंटी थ्री है, थर्टी फोर है, और इनके जो डिजिट्स हैं ये वाले जैसे थ्री फोर, ये सब जो है वो फाइव से छोटे होंगे। तो इस तरह के प्रश्न आपके इस राउंड में पूछे जाएँगे। आइए देखते हैं इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम अपना पहला प्रश्न लेते हैं, ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाई थर्टी फोर। देखिए इसे कैसे करते हैं। हमने अपना पहला नंबर लिखा ट्वेंटी थ्री, थर्टी फोर ये इसके नीचे आ जाएगा इस प्रकार। अब हमें ये मल्टीप्लाई करना है वैदिक मैथ से। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम ये एरो बनाते हैं, एक, एक ऐसा और एक ऐसा, जिसे वन टू वन भी हम बोल सकते हैं। ये वन मीन्स ये जो कॉर्नर वाले नंबर्स हैं इनको आपने ऊपर नीचे वालों को मल्टीप्लाई करना है, वर्टिकल multiplication बोल सकते हैं जिसे हम। ऐसी इस तरफ भी वन है, ये वाला एरो है ऊपर वाला, मीन्स आपने ये दो नंबर्स को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना है। सेंटर पे आपने इस तरह से क्रॉस multiplication करके ऐड कर देना है, जैसे ये और ये क्रॉस मल्टीप्लाई होके ऐड होंगे। तो आइए देखते हैं। अब हम पहले अपने क्वेश्चन के तीन हिस्से कर लेते हैं इस तरह से, एक दो तीन। देखिए एक दो तीन हिस्से हैं। अब इधर से शुरू करते हैं, चाहे आप इधर से शुरू कहीं से भी कर सकते हैं। अब हम इधर से करते हैं। चलिए पहले हमने वन निकालना है, ऐसे multiplication करनी है। तो आइए देखते हैं, थ्री फोर, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो अब अपना आंसर यहाँ लिख देंगे। अब आपने सेंटर पे ऐसे crosswise मल्टीप्लाई करना है और प्लस करना है साथ में। आइए देखते हैं, ये है क्रॉसवाइज, टू और फोर, थ्री और थ्री, टू फोर ज़ा एट प्लस थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो ये दोनों ऐड हो गए। इस तरह फिर से क्या आएगा, वर्टिकल multiplication आएगा। देखिए ऐसे। तो यहाँ पे कौन से हमारे पास दो नंबर्स हैं, टू और थ्री, तो टू थ्री ज़ा सिक्स, ये लिख लिया हमने। अब हम इसको इकट्ठे कर लेते हैं। ये सिक्स ऐसे ही रख रहेगा, यहाँ पे आ जाएगा एट प्लस नाइन सेवनटीन और ये आ गया ट्वेल्व। अब देखिए हमने अपना प्रश्न एक लाइन में लिखना है, इसको ठीक करके। अब यहाँ पर हमें एक चीज़ का ध्यान देना है कि हमारे पास ये जो नंबर्स हैं ये टू डिजिट वाले हैं। अब देखिए यहाँ पर ये टू ऐसे ही रहेगा क्योंकि यहाँ पे एक ही संख्या होनी चाहिए। जो अगला वन है वो इधर जाके इसमें प्लस हो जाएगा। सेवनटीन प्लस वन कितना हो गया, एटीन, एटीन का एट कैरी वन, और वो जो वन है वो इस नंबर के साथ प्लस हो जाएगा, सिक्स प्लस वन सेवन। तो हमारा आंसर आ गया सेवन हंड्रेड एटी टू। आइए अगला देखते हैं। जब आप ये दो तीन प्रश्न देखेंगे तो आपको अच्छे से इसकी प्रैक्टिस हो जाएगी।
अगला प्रश्न हमारे पास है forty one into twenty four. अब देखिए, यही मेथड लगाते हैं हम यहाँ पे। अब हम यहाँ पे थोड़ी कोशिश करेंगे आंसर सीधे लिखने की। देखिए, सबसे पहले वन वर्टिकल multiplication, फोर और वन इन दोनों का करेंगे। फोर वन ज़ा फोर, इधर आ गया। बीच में क्रॉस वाइज करना है और ऐड करना है। फोर फोर जा सिक्सटीन, टू वन ज़ा two, sixteen plus two eighteen, तो हम यहाँ पे सीधे लिख देते हैं एटीन। जब आप इस तरह से करेंगे तो आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी। अब इधर फिर हमने क्या करना है, वन मीन्स ये दोनों नंबर्स मल्टीप्लाई करने हैं। फोर टू ज़ा एट, तो एट यहाँ आ गया। अब देखिए हमारा आंसर क्या आ गया। यहाँ पे एक ही नंबर है तो ये यहीं रहेगा। यहाँ पे दूसरा पार्ट नहीं है कि हम उसको इधर शिफ्ट करें, कोई बात नहीं। अब इधर देखिए यहाँ पे दो डिजिट्स हैं तो एट यहीं रहेगा, जो वन है वो इधर जाके प्लस हो जाएगा, एट प्लस वन नाइन, तो हमारा आंसर आ गया नाइन हंड्रेड एट्टी फोर। इसी प्रकार हम अपना तीसरा प्रश्न भी देखते हैं, थर्टी टू मल्टीप्लाई थर्टीन। अब देखिए आपको फॉर्मूला ये याद हो गया होगा वन टू वन का। अब देखिए इसको सीधे यहाँ पे लिखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हमने क्या करना है, थ्री टू ज़ा, थ्री टू ज़ा सिक्स, बीच में हमने क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करके ऐड, थ्री थ्री ज़ा नाइन, टू वन ज़ा टू, नाइन प्लस टू इलेवन। अब हमने फिर से वर्टिकल multiplication करना है, थ्री वन ज़ा थ्री, देखिए बड़ी आसानी से हो गया। अब हम अपना आंसर कंबाइन कर लेते हैं, सिक्स, यहाँ पे दो डिजिट्स हैं तो हमने एक ही रखना है, अगले डिजिट को इधर ले जाना है, ये इधर चला गया, थ्री प्लस वन फोर, तो हमारा आंसर आ गया फोर हंड्रेड सिक्सटीन। तो इस प्रकार इसकी आप बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये राउंड अच्छे से आ जाएगा। धन्यवाद।